नमस्कार दोस्तों, कैसे आप लोग, तो आज मैं डिसकेसन करूँगा इंडी के एक पॉपुलार आईटी कमपनी के भार में, सबसब पहले देखें मैं आईटी जो सेक्टर है, निप्टी आईटी जो इंडेक्स है, उसका अगर मैं चार्ट देखू, तो लगातार निप्टी वो हाई लेवल में है, अगर इसी चीज को मैं निप्टी 50 के इंडेक्स के बारे में बात करूँ, तो आप ध्यान से देखना, कि इस तरीके से बड़ा सा एक फॉल देखना को मिला, तो सोची निप्टी गिर रहा है, साथी साथ देखा है तो बैंग निप्टी भी गिर रहा है, उस ताइम में IT सेक्टर में इसे क्या हुआ, जिस कारण IT सेक्टर इतना स्टॉंग है, तेकि पहली बात बता दू, डोनल्ड टरम फिर से बापस आ चुके है, डोनल्ड टरम फिर से मतलब पधानमंती बन चुके है, अमेरिका क्या, तो उस हिसाब से देखा है, तो डोनल ही रिकोवरी होने का समाई आ चुके है, साध इसलिए, निप्ती जो IT है, निप्ती आईटी के आगर मैं इंडेक्स के बारें बात करू, तो वो इंडेक्स बता रहा है कि कम्पानी आज लाइक टेम हाई क्या आफ तो एही सीचेशन के देखते हुए, मैं आज एक ऐसे कम्प लेकर टेक महंद्रा इंडिया के फोर्थ लार्जेस्ट, सरी, फिप्थ नहीं, शिक्स लार्जेस्ट आईटी कम्पनी है, तो बेसिकली TCS, Infosys, ASL Tech, Vipro, LTE महंटी और टेक महंद्रा, तो सारे कम्पनी इसको अगर देखेंगे, तो LTE महंटी का जो LTE महंटी नीचे था, आ टेक महंद्रा आप सभी जानते हैं, महंद्रा ग्रूप के एक सबसे बड़े कम्पनी है, और मुझे इस कम्पनी के बहुत कुछ खास पॉइंट देखनों को मिला, जो मैं आपके साथ सेर करूगा, तो पहले देखिए, पूरा सेक्टर में, अगर मैं ऐवरिज ली देखू, तो अबरिज ली जो टोटल सेल्स का ग्रूथ है, वो 7.63 है, और टेक महंद्रा का सेल्स का ग्रूथ कितना है, 3.49, चलो, फिर भी मालने तब पॉजिटीव है, जहापे वीद्प्रे का कम है, जहापे बाकी कम्पनी को आसपासी है, तो परसिस्टेंट का बारे में बात यहा कम्पनी का प्रॉफिट को देखिए, आज तक की हाइस्ट पॉफिट है, सारे कम्पनी से भी रेकोर्ड दोड़ कर हाइस्ट पॉफिट किया है, तो तीसरी बात कम्पनी का अगर क्वाटली रेजल के बारे में बात करू तो देखेंगे, तो इस बार आसा जो किया जा रहा इस बार रेजल अच्छा आएगा तो देखिए सांदर रेजल है तो सांदर रेजल है कंपानी के सांदर expense भी maintain हुआ सांदर profit growth भी देखिए double हो चुके है double से भी ज्यादा जब कोई कंपानी इतना सांदर रेजल करे और वहाँ पर जब कोई भी टेक्निकली चाट पतां दिखे या उसके उपर पॉजिटीव यू नहीं रखना चाहिए मेरे सबसे बेस्ट पॉजिटीव यू रखना चाहिए इसलिए मैं ज्यादा से ज्यादा quantity के साथ इस company को पूर continue कर रहा हूँ मैं आपको दिखा और किस पोजिशन में मैंने टेक्निकल को यूज किया तो इसको दिखाने से प्रहले company इतना अच्छा पार्फ में स्क्यू कर रहा है उसके बारे में जाना चाहिए तो चलो सबसे बहुत देख लेते हैं देखिए अगर मैं कंपानी के कैपेक्स के बारे मात कर रहा है कंपान 338 क्रोड का असपास और वो भी नास नेक्स थ्री एस में कंपानी तेर सो मिलियन डॉलार का टोटल इंवेस्टमेंट करने जा रहे है और इसमें अलग-अलग प्रोजेक्ट होगा आप देख सकते हैं जो यहापर जो प्रोजेक्ट लिखा गया प्रोजेक्ट परिवर्तन ज यहापर देख सकते हैं जो आटीफिसल इंटलिजेन्स है उसके यूपर भी बहुत thought or cheese इंवेस्टमेंट करने जा रहे हैं साती साथ तो आपको क्लियर हो जाएगा देखिए जो 15 सीव कंपणी ने किया आपको देखिए इन बैंक इन बैंक आप इंडिया मतलब इसके जो एपस है जो मतलब जो एपस है उस एपस को लॉंच करने का काम कौन कर रहे हैं तो सीधा-सीधा भात कहूँ कि कंपणी अलग-अलग project मिला कंपणी का अच्छा का सा प्रोजेक्ट मिलने के कारण कंपणी अच्छा का सा ग्रोध भी आपकर रहे हैं तो कंपणी नेखिए इस तरीके से ग्रोध होने के पीछे एही मेंली रिजन है साथी साथ डवलापकांट टीवी जो आईडिय सेक्टर को अभी इतने दिनों से उत प्रोध हो जाए तो कंपणी के यहां पर प्रोफिट एंड चेंज हो जाएगा तो कंपणी एक साल में 40% के आसपास रिटन दिया और लॉंग टाम में कंपणी आवरिज 10-15% के आसपास रिटन दिया तो देखिए मज़ेदार बात ही है कि कंपनी के उपर जो करजा है पूल परीज हजार क्रोर हो चुक है लाइस टेनियास में फिक्स असेट भी ढाई अज़य क्रोड से 13,000 क्रोड हो चुक है और इंपोर्टनस पॉइंड ही है कि कंपानी खुद के बीजिस्ट कर रहा है दूसरे जगह पे इंवस्ट कर रहा है तो कंपनी के हाथ में कितना पैसा है सबसे पहले देख लेते हैं कंपानी के हाथ में क्या से 4,300 करोड तो जो लोगों को मन में एही होगा कि करजा इतना है तो कहा से मिटाएगा तो खुद के हाथ में तो कैसी है 4,000 करोड तो वो easily दो बार इस करजे को मिटा सकते हैं तो as a investor इसलिए साइट कंपानी के बार continue कर रहा है तो कि institution एक भी माननी बेचा उल्टा कुछ quantity को adding किया और वो कहा सा adding किया पॉब्लीक ने माल बेचा उसी माल को institution ने खरिगरी किया तो institution तब उस company के बार बने रहता है जब company का stability और stand देखने का मिलता है तो चलो इस company का technically क्या stand है चलो एक बार बो दिखायता हो अगर मैं इस company के चार्ट को देखू अगर मैं टेक महंद्रा एक बार चार्ट को open कर लेता हो तो देखिए company totally trending में है totally trending और इसका जो previous high है वो कहा पर है अगर मैं previous high के बारे में चर्चा कर तो आप देख सकते है इसका high बना था एक lifetime high बना था 1832 के आसपास और company आज कहा पर चल ला है आज चल ला है उसी के आसपास आज चल ला है 1700 के आसपास तो 1700 से 1882 पर 1832 इस level तक तो बो जाने का कोशिस करेंगे ही जोरूर दूसरी ब बने के उपर किस तरह किसे टेकनिकली चाठ के यूज किया चलो बहुँ एक बाद देखा देखा हो देखें मैंने उज़ किया कुछ पैटरंस वो पैटरंस क्या है कफ लिए थाने पनलस देखें यहाँ पे एक टौप किया और तो इसके बाद देखें करिक्सेन भी हुआ फ इसका रूल से ही है कि जो इसका टॉप है उसी टॉप से नेक्स टॉप तक इसका मतलग केंडल क्लोजिंग होना चाहिए तो उसके बाद करेक्शन होना चाहिए तो यहां पर क्या बन गया कब बन गया उसके बाद हैंडल बन गया का बड़ा होना चाहिए हैंडल चोटा होना च पॉजिव रखा तो आपर देखिए मैंने इसका फीधाने को किस तरह के से हंडिल करूंगा देखिए मैंने पहले बता चुका हूँ कि एटीन हांडेड जो थर्टी टू के आसपास जो इसका लाइटेम हाई है उसी लेवल इसका स्टॉंगल एक रेजिस्टंस बनेगा रेजिस्टंस काम सप्लाइजर बनेगा क्यों देखिए इसी लेवल से कंपनी को पर एक बीग फॉल हो था कुछ छोटा मोटा फॉन नहीं है अगर टॉप से मैं अगर गाउन लेवल तक देखू तो अल्मोस्ट 50% का सपास क्रास हो गया था तो क्या फिर से क्रास हो सकते हैं यही जानने के लिए आपको इंतिजार करना होगा क्योंकि इसी लेवल को टच करने के बाद अगर स्टॉंगली ब्रेकाउट करें ब्रेकाउ करने के लिए क्या सही में इस तरी किसे स्टैटिजिस में डशन है और भूर देखेंगे तो आपको खुद पता चलेगा कि हां कितना स्टेबिलिटी है कितना स्टेंद है अगर इसी डेटर को में प्रीवियस वेक्टिस्टिंग करके आपको दिखा दो तो आपको सब कुछ क करेंगे तो एक बार वैक्टेस्टिंग करके जुरूद देखना जैसे देखिए मैंने यहापे भी भैक्टेस्टिंग करके देखा और यहापे भी तक गया हां टाइम लगा मगर गया कितने दुने में गया तो जब लेगंड हुआ था उस ब्रेकवट लेवल से अगर मैं टार मोस्ट 1,000 डेज लगा 49 डेज 1,000 डेज का मतलब है at least तीन साल तीन साल में 49 डेज बना यह पर ज्यादा टाइम लग चुके है क्यों कि कोबीड के बीच में कोबीड आ गया था अगर कोबीड नहीं आता तो वह इसली और भी आगे तार्गेट आचीव हो जाता तो कहने का है कि जब भी आप इस तरह के से पैटरंस के यूज करेंगे तो एक बार आप एक टेश्टिंग करके देखना आपके खुद के ओपिनन रखना उसके बाद काम करना कि पहले भी इस तरह के से कुछ स्टैडिज बने थे आप सारे स्टैडिज को वाचर वाच आउट कर सकते है तो वीडियो में जान करें अगर अच्छा मिले तो प्रीज लाइक करना यहां पर में थोड़ा सा यहां पर भी एक पैटरंस को आपको दिखायता हूँ देखे हर बार आपको इस तरह के से पैटरंस मिल जाएगा सिर्फ आपको उस ताइम में फांडमेंटल फाइनसल को चे सरके सर 117 दिने 58 परसें करेंटरं मिला तो कभी-कभी हो जाता है कभी-कभी कुछ टाइम लग जाता है कभी-कभी कुछ जल्द से जल्द टार्गेट अचीव हो जाते हैं तो मेरे कहने का मतलब समझ चुके हैं अगर आप समझदार हैं तो सारे चीज को समझ कर काम करिए तो मिलते नेक्स वीडियो में तब तक लिए धन्यवाद